Welcome students, जैसे कि हमने एक टॉप एक्सपेक्टेड टॉप थर्टी क्वेश्चंस की सीरीज शुरू कर रखी है, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम करेंगे चैप्टर फोर क्वाड्रेटिक इक्वेशन से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो आज का क्वेश्चन क्या है? आज का क्वेश्चन कर रहा है the area of a rectangular plot is five two eight square metre, यानी कि हमारे पास एक रेक्टेंगुलर प्लाट दे रखा है, इसका एरिया कितना है? Five two eight square metre. अब बड़ा ध्यान देने योग्य बात यह है कि इसको ध्यान से पढ़ना, the length of the plot is one more than twice its breadth, यानी कि जो लेंथ है प्लॉट की वो कितनी है, उस प्लॉट की ब्रेथ से डबल और प्लस वन, यानी कि पहले हम क्या करेंगे, प्लॉट की ब्रेथ को लेट कर लेंगे। सपोज हमने प्लॉट की ब्रेथ कितनी मानी है, बी मान ली है, और लेंथ कितनी है, twice of the breadth plus one, तो लेंथ कितनी होगी, two B plus one. Actually जो क्वेश्चन ये जो पूछ रखा है ना, इस क्वेश्चन में सिर्फ हमने इक्वेशन ही बनानी है, लेकिन हम क्या करेंगे, इक्वेशन बनाने के साथ साथ इस क्वेश्चन को निकालते कैसे हैं। सपोज करिए अगर ऐसा ही क्वेश्चन पेपर में आ गया और उन्होंने पूछ लिया हमें कि find the length and the breadth of the plot, तो फिर हम क्या करेंगे, तो फिर वही चीज़ सीखेंगे। अगर ऐसा ही क्वेश्चन आ गया, इक्वेशन तो हमने बनानी है, जैसे हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी two B square plus B minus five two eight, but हमारे पास लेंथ कितनी है, ब्रेड्थ कितनी, वो भी निकालना सीख लेंगे आज। तो लेट्स स्टार्ट, शुरू करें। देखिए सबसे पहले क्या करना है हमने, length, let the breadth of the rectangular plot B metre ले लिया, तो लेंथ कितनी थी टू बी प्लस वन। ये हमने अब ये भी देखा कि बी और ये टू बी प्लस वन कैसे आया। अब आप भली भांति जानते हैं कि अगर हमारा प्लॉट रेक्टेंगुलर है तो उसका एरिया कैसा होगा, लेंथ इनटू ब्रेड्थ। तो अंडरस्टूड है, लेंथ कितनी थी हमारे पास टू बी प्लस वन और ब्रेड्थ कितनी थी बी, तो इन दोनों की मल्टीप्लाई किसके बराबर है, area of the plot. But question में ना हमें प्लॉट का एरिया दे रखा है five two eight square metre, तो it mean area of the plot कितना five two eight square metre. तो जो हमारे पास इक्वेशन बनी two bracket two B plus one equal to five two square metre, तो बी और टू बी जब आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आ जाएगा टू बी का स्क्वायर, फिर बी प्लस का प्लस, और यही बी जब वन से मल्टीप्लाई करती है तो बी वन से B equal to five two eight. अब हमने क्या किया, इस फाइव टू एट को हमने ट्रांसपोज कर देना है towards the left hand side, तो ये प्लस वाला था, यहाँ आके कैसा हो गया ये माइनस, तो इक्वेशन बन गई two B square plus B minus five two eight equal to zero. Students अभी आपने जितना क्वेश्चन में पूछ रखा था वो इतना ही पूछ रखा था कि हमने यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन की इक्वेशन बनानी है, बट हम आज ना इसको निकालना भी सीखेंगे। तो निकालने के लिए सबसे पहले आप अपने पास अपनी बुक्स में नोट कर लीजिए, एक क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है। तो अब वो क्या बोलता है, x is equal to minus b plus minus root में b square minus four a c, पूरे को डिवाइड करेगी टू ए। तो ये फार्मूला कैसे बना, किस तरह बना, ये मैं आपको अपने अगले वीडियो में आपको बता दूंगा। तो फिलहाल ये जो क्वेश्चन था इसको अब हम निकालने की कोशिश करेंगे इसी फार्मूले को यूज़ करते हुए। तो for derivation please watch my next video जो मैं बनाऊंगा, आपको ये बताऊंगा कि ये फार्मूला कैसे बना और इसके लिए हम कहाँ कहाँ और कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो फ़िलहाल यहाँ पे जितने भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेंगी हमारे पास, उनमें जो हमें वैल्यूज़ निकालनी है, उस वैल्यूज़ निकालने के लिए ये फार्मूला बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। आप अपनी बुक्स में नोट कर लीजिए और अब जितने भी क्वेश्चन हैं क्वाड्रेटिक के वो इसी फार्मूले से निकालने की कोशिश करिए ताकि आपको इस फार्मूले की प्रैक्टिस हो जाए और पेपर में जाके क्वेश्चन निकालने में दिक्कत ना आए। ऐसे तो हम इस क्वेश्चन को मिडल टर्म को स्प्लिट करके भी निकाल सकते थे, तो यहाँ अगर उसको यूज़ करते तो भी ये निकल जाता है, लेकिन चैप्टर का नाम क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हमें बेहतर है कि जो उसके कंसर्न फार्मूला है वही को यूज़ करते हुए चले ताकि हमारा काम आगे जाके आसान हो जाए, हमें पेपर में आसानी हो जाए। आ जाइए अब इसको क्वेश्चन को निकालने की कोशिश करते हैं। जो हमारे पास रेक्टेंगुलर फील्ड था उसकी लेंथ क्या थी और ब्रेड्थ क्या है। इक्वेशन क्या बनी थी हमारी, टू बी का square plus b minus five two eight equal to zero. तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी आ गई, टू, बी की वैल्यू वन है और c minus five two eight वही लिखा हमने। तो हमारे पास फार्मूला क्या था, फार्मूला था minus b plus minus bracket में बी का square minus four a c divided by two a. तो वही हमने यहाँ पे v की जगह पे v की वैल्यू पुट की है, v की जगह पे v value put की है, फोर की जगह फोर ही है, फिर हमारे पास a की जगह a है और c की जगह पे c की वैल्यू है और a की जगह a की वैल्यू। अब देखो ध्यान से, ये माइनस वन का तो माइनस वन रहा, प्लस माइनस जैसा था वैसा ही है, रूट में वन का स्क्वायर तो वन होता है और आपको पता है माइनस इंटू माइनस मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस हो जाता है, और जब इनको हमने मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया फोर टू टू फोर। अब इनको ऐड ऑन कर लिया, ऐड ऑन करते हमारे पास क्वेश्चन बन गया फोर टू टू फाइव। आपको याद होगा एक मैंने स्क्वायर रूट निकालने का एक शानदार ट्रिक बताया था, आपने उसको देखा होगा। अगर जिन बच्चों ने उसको नहीं देखा तो मेरी प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे स्क्वायर रूट के ट्रिक्स हैं, वहाँ पे इजी मैथ ट्रिक्स लिखा होगा, प्लेलिस्ट देखें, वहाँ पे इसको सीख लें। तो क्या करना क्या, आप भली भांति जानते हो कि अगर यूनिट फाइव था तो जो मेरा आंसर आएगा इसका रूट में तो वो भी यूनिट भी फाइव होगा। फिर आपको मैंने बताया था कि सेकंड नंबर छोड़ देना है, फिर नेक्स्ट जितने भी नंबर्स हैं उनका नियरेस्ट रूट देखना है। तो 42 है, 42 का सबसे नियरेस्ट अगर हम देखें तो किसका स्क्वायर होगा, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का फोर्टी नाइन, तो सिक्स पास पास वाला था तो यहाँ पे सिक्सटी फाइव आ जाएगा। अब आपको पता ही है minus plus minus sixty five four, तो इसी को कैसे लिख लेंगे हम, इसको लिख सकते हैं minus one plus sixty five by four minus one minus sixty five by four. तो आपको पता है सिक्सटी फाइव में से वन गए तो sixty four divide by four answer हो गया सिक्सटीन। यहाँ पे आंसर हमारा हमारा आया माइनस में। और आप भलीभांति जानते हैं कि कोई भी डायमेंशन नेगेटिव में नहीं होती, इसलिए हम इस टर्म को क्या करेंगे, रिजेक्ट कर देंगे और ये पॉजिटिव वाली टर्म है इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। वही लिखा है यहाँ पे, negative term rejected because dimension is not be negative, so we accepted positive term that is b is equal to sixteen. यानी कि जो ब्रेड्थ हमारी थी प्लॉट की वो कितनी है, सिक्सटीन है। तो एल कितनी थी, एल कितनी थी, twice of the breadth plus one थी, तो two into sixteen plus one तो thirty two plus one thirty three metre. इसी को हमने वेरीफाई भी कर लिया यहाँ पे। आपको पता है लेंथ ऑफ द प्लॉट क्या होता है, वो थी थर्टी थ्री, ब्रेड्थ कितनी है सिक्सटीन, तो एरिया कितना होगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ कितनी आई हमारे पास, लेंथ हमारे पास थर्टी थ्री है, ब्रेड्थ कितनी है सिक्सटीन, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर हो गया फाइव टू एट जो कि गिवन था हमारे पास। तो अब मैंने इसको वेरीफाई भी कर लिया। आई होप सो कि आपको क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करते हुए आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना आ गया होगा। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी होगी तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं उसको आंसर करूँगा। तो अब मेरे अगले वीडियो को ज़रूर देखें जो इसके बाद वाला भी आएगा, उसमें मैं आपको ये क्वाड्रेटिक फार्मूला ड्राइव करना सिखाऊंगा। तो आई होप सो कि आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा और आप पेपर में इस किस्म के जितने भी क्वेश्चन आएंगे क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करके आप निकाल लोगे। तो स्टूडेंट्स आई होप सो कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। आप इसे लाइक एंड शेयर करें, अगर नए व्यूअर हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you students.